And welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, tunisha sharma केस में एक और बड़ा खुलासा हुआ है। जी हाँ, आए दिन इस केस में कोई ना कोई बड़ी बात निकल कर सामने आती रहती है। कई सारे ऐसे छुपे हुए राज हैं जो अब धीरे धीरे बाहर निकल कर आ रहे हैं और इस केस को और भी ज़्यादा पेचीदा बना रहे हैं। लेकिन दोस्तों, जितने भी खुलासे हो रहे हैं उससे हम आपको बता दें एक बात कि sheezan Mohammad Khan के लिए मुश्किलें बढ़ रही हैं। वेल दोस्तों, हाल ही में tunisha की मॉम कैमरा के आगे आई हैं और उन्होंने बड़ी बात कही है। लगाए हैं बहुत संगीन आरोप sheezan Mohammad Khan के ऊपर। दोनों के बीच में हाथापाई हुई थी। sheezan ने tunisha के ऊपर हाथ तक उठा दिया था। sheezan ने tunisha को थप्पड़ मारा था। इस तरह के इल्ज़ाम लगाए हैं tunisha की मां ने sheezan Mohammad Khan के ऊपर। दोस्तों, क्या है ये पूरी खबर, बताएँगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना अब बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, आपको बता दें कि tunisha sharma की मां अं-, बेटी के अंतिम संस्कार के बाद से ही बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी। अंतिम संस्कार के दौरान tunisha की मां अचानक ही बेहोश हो गई और उन्हें हॉस्पिटल तुरंत ले जाया गया था। अपनी बेटी के जाने का सदमा वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। लेकिन दोस्तों, उस समय के बाद से ही tunisha के चाचा पवन शर्मा लगातार मीडिया से इंटरेक्ट कर रहे थे और केस के ऊपर बड़े-बड़े बयान दे रहे थे। लेकिन दोस्तों, हाल ही में tunisha sharma की मां ने कैमरा के आगे आकर अपनी बेटी के साथ हुए नाइंसाफ़ी के बारे में बहुत ही विस्तार से बताया, जिनमें से एक बड़ी बात निकलकर सामने आई और tunisha की मां ने यह कहा है कि sheezan ने मेरी बेटी पर हाथ उठाया था, sheezan ने थप्पड़ मारा था tunisha को। यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि दोनों के बीच में जब ब्रेकअप हुआ तब हालात कितने ज़्यादा ख़राब थे। दोनों के बीच में पंद्रह दिन से लगातार लड़ाइयाँ हो रही थी। sheezan tunisha को पूरे तरीके से इग्नोर कर रहे थे, तो वहीं दूसरी तरफ दोनों के बीच में लड़ाई इतनी बढ़ गई थी कि हाथापाई तक हुई है और sheezan ने tunisha को थप्पड़ मारा था। यानी कि sheezan काफ़ी ज़्यादा वॉयलेंट है और इस तरह से अचानक से sheezan का बदला हुआ रूप देखकर शायद tunisha सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाई। क्या कहेंगे आप, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।